नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए आज हम S C R T reading campaign की दिनांक 11 फरवरी 2022 की गतिविधि पत्रक या वर्कशीट की क्रम संख्या 22 करेंगे बच्चों। Don't forget to write your name here and your teacher's name here. Shall we start? चलिए, एक कविता दी गई है बच्चों, सारे बच्चे मेरे साथ पढ़ेंगे। चौराहे पर बैठा था अपना सोनू हलवाई, जाकर पास जो मैंने पूछा, भैया क्या है मिठाई बनाई। लड्डू इमरती जलेबी सब कुछ यहाँ से पाओ, पर दाम चुका दो सबके पहले, फिर शौक से सब कुछ खाओ। बच्चों, हलवाई और ग्राहक की ये बातें एक कविता के रूप में हमें दी गई है। आप सभी जानते हैं मिठाई हलवाई ही बनाता है। आइए अब कुछ प्रश्न देखते हैं। प्रश्न एक कह रहा है, कविता को पढ़िए और मिठाइयों के नामों को रेखांकित कीजिए। आइए करते हैं। लड्डू, इमरती, जलेबी, ये क्या है बच्चों? हमारी मिठाइयाँ हैं। इसके अलावा भी आप अपनी पसंद की मिठाई के नाम कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। आगे देखते हैं। आज सोनू हलवाई ने 80 लड्डू बनाए हैं। बच्चों, 80 लड्डू बनाए हैं। उसे ये लड्डू छोटे डिब्बों में, आप सभी ने देखे होंगे छोटे छोटे डिब्बे, उनमें डालकर एक स्कूल में भिजवाने हैं। हो सकता है ये स्कूल आप ही का हो। अब एक डिब्बे में पाँच लड्डू आते हैं। तो अब पहला पार्ट देखिए सेकंड क्वेश्चन का क्या कह रहा है, सारे लड्डुओं को डालने के लिए कितने डिब्बों की ज़रूरत होगी। तो बच्चों, आपको एक डिब्बे में कैपेसिटी पता लग गई, एक डिब्बे में कितने? पाँच लड्डू। तो एक लड्डू को डालने में क्या होगा बच्चों, पाँच को इधर ले जाइए, एक बटे पाँच क्या डिब्बे। अब कितने लड्डू हमारे पास? अस्सी। तो अस्सी को क्या होगा, अस्सी सही एक बटे पाँच। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा बच्चों कितना, सोलह डिब्बे, सोलह बॉक्सेस हमारे लगेंगे। ठीक है बच्चों, अब सेकंड देखिए क्या कह रहा है, लड्डुओं को डिब्बों में डालते हुए सात लड्डू खराब हो गए या टूट गए। अब वह कितने पूरे भरे डिब्बे स्कूल भेजेगा और उसके पास कितने लड्डू बचेंगे। सिंपल है बच्चों, पहले तो देखिए अस्सी थे ना, अस्सी से क्या हुआ? सात ख़राब हो गए तो अस्सी से सात माइनस कर दीजिए। कितने बचे आपके पास? Seventy three. अब एक डब्बे में पाँच आते हैं तो सेवेंटी थ्री को फाइव से डिवाइड कर दीजिए। क्या मिलेगा? करिए डिवाइड। और पाँच चौक बीस। तो बच्चों ये चौदह आया जो, ये तो आया हमारा बॉक्सेस की नंबर, ये चौदह बॉक्स तो पूरे लगेंगे। और जो रिमाइंडर हमारा बचा है, बीस, तेईस से बीस गया, कितना बचेगा? तीन। तो तीन लड्डू हलवाई के पास बच जाएँगे। चले आगे, चलिए। सोनू हलवाई ने गर्मा गर्म जलेबियाँ भी बनाई हैं। अगर एक लिफाफे में सिर्फ आठ जलेबियाँ आती हैं तो 120 जलेबियाँ डालने के लिए कितने लिफाफों की ज़रूरत होगी? बहुत सिंपल है, क्या करना है, 120 को आठ से डिवाइड कर दीजिए, क्या आएगा आपको आंसर? बोलिए बोलिए। वेरी गुड, आठ एकम आठ और आठ पंजे चालीस, तो कितने बच्चों? पंद्रह लिफाफे। क्या बात है। चलिए आगे देखते हैं। अब प्रश्न चार कह रहा है, सोनू के दो साथी हैं जो उसके साथ काम करते हैं, वो रोज़ की कमाई को आपस में बराबर बांटते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब देखिए नौ तारीख को कुल कमाई है बारह सौ रुपये। अब कितने हिस्से करने हैं उसको बराबर? तीन हिस्से करने हैं। तो करिए बच्चों तीन बराबर हिस्से। कुल कमाई बारह सौ है तो तीन हिस्से करने हैं तो बारह सौ को तीन से डिवाइड कर दीजिए, क्या मिलेगा आपको? फोर हंड्रेड। तो बच्चों सोनू के हिस्से में कितने आए? चार सौ रुपये। ऐसे ही तेरह सौ पचास को तीन से डिवाइड करेंगे तो सोनू के हिस्से में कितने आएंगे? साढ़े चार सौ रुपये। और पंद्रह सौ साठ को ग्यारह तारीख को जो उन्होंने टोटल कमाया है उसका तीन हिस्से करेंगे तो सोनू के हिस्से में आएंगे कितने? बताइए। वेरी गुड, पाँच सौ बीस। सिंपल है बच्चों, सभी रिवाइज करेंगे। कोविड अभी ख़त्म हुआ नहीं है, दो गज़ की दूरी और मास्क है ज़रूरी, और रोज़ाना हाथों की सफाई करना ना भूलें। Thank you.